हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rupali and welcome back to Roopali's kitchen. Friends, आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मिल्क पाउडर से बने gulabjamun की रेसिपी। बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही सरल तरीके से मैं इसे बनाना बताऊंगी। और ये gulabjamun बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पंजी बन के तैयार होते हैं। अंदर तक इसमें बिल्कुल रस भरता है। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने यहाँ पे आपके साथ में शेयर करी हैं, उसे आप ज़रूर देखिएगा, पूरी वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। आप लोगों को ये gulabjamun बहुत पसंद आएंगे और बहुत ही आसान तरीके से आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को ना सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, एक पैन मैंने लिया है जिसमें मैंने एक कप जो है शुगर ली है, शक्कर ली है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया, थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला। फिर मैंने लगभग इसमें एक कप शुगर ली है तो एक डेढ़ कप मैंने इसमें पानी लिया है। तो अब हम इसे अच्छे से शक्कर को इसमें मिक्स कर लेंगे और इसकी हम एक चाशनी बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन से चार इलायची, इसे डाल देंगे जिससे हमारी जो चाशनी है उसमें अच्छा फ्लेवर आएगा। और यहाँ पे मैंने कलर का यूज़ किया हुआ है, ऑरेंज कलर मैंने डाला है ताकि मेरी चाशनी में ऑरेंज कलर आ जाए, थोड़ा सा अच्छा लगता है देखने में। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिए, नहीं चाहें तो नहीं डालिए। और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने तीन चार बूंदें जो हैं वो नींबू की डाली हैं। इसको डालने से क्या होगा, हमारी जो चाशनी है वो क्रिस्टलाइज नहीं होगी। तो अब इसे अपनी चाशनी को अच्छे से उबाल लेते हैं। इसमें एक उबाल आ गया है और हमें अपनी चाशनी को ज़्यादा ना गाढ़ा नहीं करना है। गाढ़ा करने से क्या होगा, हमारी चाशनी में ना अंदर तक जो रस है gulabjamun में, सॉरी चाशनी में नहीं, gulabjamun में जो है वो रस अंदर तक नहीं जाएगा। तो हमें क्या करना है, थोड़ी सी चिपचिपी काइंड ऑफ सिचुएशन, मतलब ये थोड़ा सा हाथों में रखने पर ऐसा आपको चिपचिपा लगे, बस उस कंडीशन तक हमें अपनी चाशनी को बनाना है। तार वार नहीं बनाना है, पहला तार, एक तार, दो तार, ऐसा कुछ नहीं बनाना है। तो हमारी चाशनी यहाँ पे बन के तैयार है। अब मैं इसे ढक के रख देती हूँ। तो अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं दो कप मिल्क पाउडर। अपना नॉर्मल जो मिल्क पाउडर आसानी से मिल जाता है घर के बाहर, कोई सा भी आप मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एवरीडे का जो मिल्क पाउडर है वो यूज़ किया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब मैदा, तो हमें थोड़ी सी बाइंडिंग भी चाहिए होगी। अब यहाँ पे मैंने डाला है आधा चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी को मिक्स करने के बाद में हम हम इसमें डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि कुछ रह ना जाए बीच में गुठलियाँ वुठलियाँ। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक कप दूध। हमें एक कप दूध इसमें पूरा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और मिक्सचर को मिक्स करते जाएंगे। क्या होता है, ये मिल्क पाउडर है ना, ये थोड़ा सा जब हम मिक्स करते हैं तो चिपचिपा होता है, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच घी, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच घी डालना है। और मेरा मोबाइल ना बार बार फोकस खो देता है, पता नहीं क्यों, मैं बहुत ध्यान रखती हूँ फिर भी चला जाता है। अब वही मिल्क डालते जाना है और उसको मिक्स करते जाना है। हमें इसके आटे जैसी कंसिस्टेंसी बनानी है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें अपने मिक्सचर को, और बहुत ज़्यादा ड्राई ड्राई भी नहीं रखना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा किस तरीके से मैंने आटा, उसका मिल्क पाउडर का जो है आटा गूंद लिया है, आटा बोल रही हूँ बार बार। मैंने हाथों में थोड़ा सा ना घी लगा लिया था, जिससे क्या होता है मिल्क पाउडर थोड़ा सा चिपचिप होता है। आप देख सकते हैं बॉल में भी चारों तरफ कितना ज़्यादा लग गया है, पर कोई बात नहीं, हम इसे निकाल लेंगे स्क्रैप करके, ठीक है। अब इसको ढक के रख देती हूँ दस बीस मिनट के लिए। और यहाँ पे देख सकते हैं आप मुझे कितना लगा है, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा मुझे दूध लगा हुआ, बाकी थोड़ा बच गया है। तो हमने एक कप लिया था, लेकिन उसमें हमें आधे से ज़्यादा लगा है, पूरा एक कप नहीं लगा है। तो यहाँ पे मेरे जो मिल्क पाउडर के मिक्सचर ने, जो gulabjamun के मिक्सचर ने जो रेस्ट कर लिया है, अब मैंने इसमें से क्या किया, थोड़ा सा मिक्सचर जो है अलग निकाल लिया है। और मैंने उसमें लिए हैं काजू, काजू को बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया था। तो उसमें अब मैं थोड़ा सा मिल्क डाल के उसको थोड़ा सा पतला कर रही हूँ। और अभी मैंने इसमें थोड़ा सा कलर भी डाला है, क्योंकि इस मिक्सचर को मैं क्या करूँगी, gulabjamun के सेंटर में हम रखेंगे। तो जब हम gulabjamun को कट करेंगे ना, तो जैसे मार्केट में मिलते हैं ना gulabjamun, बिल्कुल ये वैसा वाला ही लगेगा। बीच में से कट करने पर उसमें नट्स भी निकलेंगे और थोड़ा सा कलर भी दिखेगा, तो अच्छा लगता है वो दिखने में, बस इसीलिए मैंने किया है। आप चाहो तो इस पूरी प्रोसेस को स्किप भी कर सकते हो या कोई और कलर डाल के उस किसी और कलर का भी बना सकते हो। अब मैंने यहाँ पे gulabjamun के छोटे-छोटे गोले कर लिए हैं और हाथों में लगा लिए हैं घी। घी लगा के हम इसको बिल्कुल स्मूथ तरीके से हम इसके गोले बनाएंगे और इसके ऊपर ना क्रैक नहीं आने चाहिए। जब हम गोले बनाएं तो हमें स्मूथ बनाना, जो सरफेस है वो क्रैक नहीं होना चाहिए। क्रैक अगर हुआ तो उससे क्या होगा कि है ना, जब हम gulabjamun को तलेंगे तो वो फट सकते हैं। तो gulabjamun ना फटे इसलिए बिल्कुल बिना क्रैक वाला हमें इस तरीके से गोल बनाना है। और बीच में मैंने यहाँ पे एक कटोरी जैसा कर लिया था और ये जो मिक्सचर हमने बनाया था उसको सेंटर में भर लिया। और ध्यान रखिए गोल आप जब सेंटर में इसको भरें तो इसको गोल इस तरीके से करें कि ये ना मिक्सचर बाहर ना निकले। कई बार ऐसा होता है कि मैं इतना दम लगा देती हूँ और वो मिक्सचर बाहर निकल जाता है, तो मुझे भी बड़ा ध्यान रखना पड़ता है। तो यहाँ पे मेरे सारे gulabjamun गोल राउंड में बनके तैयार हो गए हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है तेल, आप चाहे तो इन्हें घी में भी बना सकते हैं, तो पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। और इसमें हम अपने gulabjamun को धीरे-धीरे डालते जाएंगे। और यहाँ पे आंच को जो हमें वो मीडियम हाई रखना है, मतलब हाई नहीं रखना है, लो भी नहीं रखना है, मीडियम हाई रखना है। और gulabjamun को डालते जाएंगे और उनको धीरे-धीरे चम्मच से, gulabjamun को नहीं हिलाना है, हम थोड़ा ऑयल को ना आसपास में से हिलाते रहेंगे, जिससे क्या होगा हमारे जो gulabjamun है वो नीचे लगे ना। और आप हो सके तो इसके लिए ना थोड़ा हैवी बॉटम वाली कढ़ाई या वो हो तो लीजिए। मेरी जो कढ़ाई है वो बिल्कुल भी हैवी बॉटम की नहीं, बिल्कुल ही पतली है, पर मेरे पास में यही एक है तो मैं इसी को यूज़ करती हूँ इंडक्शन के लिए। और मैं इंडक्शन पे ही बना रही थी अपने gulabjamun को। बस gulabjamun डालते जाइए और डालने के बाद में उसको थोड़ा-थोड़ा सा हिलाते जाइए। और मेरी कढ़ाई पतली होने की वजह से ना कई बार क्या होता है कि gulabjamun नीचे लग जाते हैं, और इसमें भी एक दो gulabjamun ऐसे नीचे लग गए हैं, बट कोई बात नहीं, बाद में हैवी बॉटम वाली कढ़ाई ले लूँगी। तो यहाँ पे मेरे gulabjamun जो है वो देखिए अच्छे से फ्राई हो गए हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं, कितना प्यारा कलर आया है इनके ऊपर। तो यहाँ पे gulabjamun हमारे फ्राई हो गए और अब मैं इनको डाल दूँगी अपने चाशनी में। ये चाशनी को ध्यान रखें आप थोड़ा सा गर्म ही रखें, मतलब गर्म चाशनी में ही gulabjamun डालें, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं तो पर गर्म ही रखनी है gulabjamun, जिससे क्या होगा कि जब हम अपने gulabjamun डालेंगे ना तो रस है ना अंदर तक पहुंचेगा, उसके अंदर तक भर जाएगा। अब मैं इनको थोड़ा सा gulabjamun को डाल डाल के इसको थोड़ा सा मिक्स कर देती हूँ, ऊपर नीचे कर देती हूँ, ताकि ये नीचे अच्छे से उसमें चाशनी चली जाए।
क्योंकि वो ऊपर ऊपर फूल के आ जाते हैं। तो आप देख सकते हैं gulabjamun कितने सुंदर लग रहे हैं अभी से ही। तो अब मैं यहाँ पे इनको ढक के कम से कम 10-20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए या फिर पूरा दिन के लिए मैंने रख दिया था। अब ये शाम की शूटिंग है मेरी, तो मैं शाम को बता रही हूँ। तो देखिए अब आप मतलब अगर 1-2 घंटे में करेंगे तो हो सकता है अंदर तक थोड़ा सा रस ना जाए, पर अभी इस वक्त देखिए हम शाम को मैंने इसको कट करके बता रही हूँ मैं, और कितने बढ़िया रसीले gulabjamun बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। गाइस अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये आज की रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो मिलती हूँ आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।